के गुजर जाने के बाद पद्दू अकेला हो गया। फिर पद्दू की मौसी भकलोलिया ने पद्दू की देखभाल करने का फैसला किया और पद्दू अपनी मौसी के साथ ही रहने लगा। भकलोलिया ने पद्दू का एडमिशन एक अच्छे स्कूल में करा दिया था, लेकिन साला पद्दू बंक मार के वापस घर आ जाता था। पद्दू को स्कूल जाने का और पढ़ाई लिखाई करने का बिल्कुल भी मन नहीं करता था।
भाग साला, हिस्ट्री ज्योग्राफी हल्दी या लहसुन घाटी हमसे ना होगा। साला पूरा किताब में कुछो कुछो लिख के भर ले है। जाते हैं दोस्त सबके साथ घूमने, ये पढ़ाई लिखाई वाला काम हमरा से ना होगा।
उसके बाद पद्दू चुपचाप अपने दोस्त के साथ घूमने चल देता है। भकलोलिया पद्दू की हरकतों से परेशान हो गई और उसने पद्दू को घर से निकालने का फैसला किया।
आ?
हरामखोर, निकल जा मेरे घर से।
नहीं मौसी, मैं नहीं जाऊंगा।
दिन भर आवारागर्दी करता है और स्कूल भी नहीं जाता है। निकल मेरे घर से, निकल।
अरे चुप हो जाओ। ए पदुआ, निकल साला, ना तो बहुत मारेंगे।
लेकिन मौसा जी।
कुछ मत बोल, दफा हो जा मेरे घर से।
हे, हे, तेरी मौसी ने तुझे धक्के मार के घर से बाहर निकाल दिया। <laughs> अरे बाप रे।
घर से बेघर होने के बाद पद्दू अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक प्लान बनाता है। रे कलुआ, सोच रहे हैं चोरी करने का।
आए। पगला है का रे, चोरी चकारी हम नहीं करेंगे।
देख भाई, हम लोग ठहरे नल्ले बेरोजगार छपरी लोग, अब तो मौसी ने भी घर से निकाल दिया, दो दिन से भूखे हैं साला, चोरी तो करना ही पड़ेगा।
तो तुम जाओ साला, हम नहीं जाएंगे। तू जाएगा रे गोलुआ? नो भाई, हम नहीं जाएंगे।
आखिरकार लेमनचूस बाबा की भविष्यवाणी सच निकली और पद्दू चोरी करने के रास्ते पर चल पड़ा।
बड़ा बिजोड़ चश्मा है चाचा, तनी देखते हैं पहन के।
रे साला हमर चश्मा दे।
ए, ए, आ।
अरे साला पदुआ केला चुरा रहा है। रे कलुआ देखी ना रे।
हाँ। कहाँ रे?
हाँ रे दोस्त, पदुए हो।
आजो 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 आजो, केला ले लियो हो चचा।
ए चोर चोर चोर।
कलुआ, लेमनचूस बाबा के भविष्यवाणी तो सच निकल ना। हाँ दोस्त, इस साला तो सच्चो में चोर बन गलो।